दोस्तों, इस Video के अंदर दिया गया संदेश हर एक ट्रेडर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। Video को पूरा समझने के लिए लास्ट तक देखना आप सभी के लिए अनिवार्य है। और ये लगा दी है मैंने ट्वेंटी डॉलर्स की ट्रेड डाउनवर्ड डायरेक्शन में, और हमारा जो टाइम है ट्रेड का, एक्सपायरी टाइम, वो है एक मिनट। दोस्तों लास्ट ट्रेड जो है वो मैं विन कर गया हूँ। चलिए अब एक काम करते हैं ना, लास्ट ट्रेड तो मैं विन कर ही गया हूँ, तो अब मैं और बड़ी ट्रेड लेता हूँ और पैसा कमाता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। तो अभी मैंने ट्वेंटी डॉलर्स की ली थी तो मुझे सिक्सटीन डॉलर्स मिले थे। सिक्सटीन डॉलर्स का मतलब कितने हो गए भाई? लगभग लगभग डेढ़ हज़ार रुपये ऑलमोस्ट प्रोबेबली। तो अब मैं क्या करता हूँ ना, ट्वेंटी की जगह फोर्टी डॉलर्स की ट्रेड लेता हूँ, क्योंकि अगर मैं फोर्टी की जीता ना तो मुझे बत्तीस डॉलर का प्रॉफिट होगा, तो बहुत बड़ा प्रॉफिट है यार मेरे लिए। तो, तो मैं बत्तीस डॉलर की ट्रेड ले लेता हूँ बिना किसी सिग्नल के, बिना किसी इंडिकेशन के, सिर्फ आंख बंद करके मैं यहाँ पे ट्रेड ले रहा हूँ। ठीक है भाई, कौन से मैं लूँ? अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ, सौ में निकला धागा, चोर निकल के भागा। ठीक है, मैंने अपवर्ड डायरेक्शन में एक ट्रेड ले ली है, वो ले ली है फोर्टी डॉलर्स की। देख सकते हैं अभी, अभी आप मैं लाइव अकाउंट से हूँ। अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्टी डॉलर्स की ट्रेड ले ली है। हमारा जो एक्सपायरी टाइम है वो है वन मिनट। भाई मैं बहुत पैसा कमाऊंगा अगर मैं यहाँ पे ये जो ट्रेड है वो विन कर गया तो। अरे यार अनफॉर्चुनेटली मैं वो ट्रेड लॉस कर गया। तो अब मैं टोटल कितने लॉस में चला गया? आ, एक मिनट, मैं कैलकुलेटर मैंने ओपन कर ही रखा है। तो फोर्टी डॉलर्स की मैंने ट्रेड ली थी और सिक्सटीन डॉलर्स मैंने लास्ट ट्रेड में अर्न किए थे। तो मैं अभी जो टोटल लॉस में चला गया वो चौबीस डॉलर के। यार चौबीस डॉलर का लॉस बहुत बड़ा लॉस होता है मेरे लिए तो, तो इसको मुझे कवर करने के लिए ना एक पचास डॉलर की ट्रेड लेनी पड़ेगी। पचास की नहीं, पचास की क्यों यार, अभी तो चालीस आ रहे थे ना, तो मैं अस्सी की ट्रेड लूंगा, जो होगा देखी जाएगी, विन करेंगे यार, देखी जाएगी, क्योंकि अब लॉस नहीं देख सकते ना यार, लॉस नहीं ले सकते। तो अस्सी डॉलर की मैं ट्रेड ले रहा हूँ बिना मार्केट को देखे हुए, बिना कुछ किए हुए। और इस बार हमारी डायरेक्शन रहने वाली है अपवर्ड, और एक मिनट के लिए मैंने जो ट्रेड है वो प्लेस कर दी है। ट्रस्ट मी, Video को लास्ट तक जरूर देखना। जो मैसेज मैं आप लोगों तक पहुंचाना चाहता हूं वो आप लोगों तक तभी कन्वे होगा जब आप ये Video लास्ट तक देखेंगे। यार लगता है ये वाली ट्रेड भी हम लॉस करने वाले हैं, क्योंकि हमारा जो सिग्नल है वो अपवर्ड डायरेक्शन के लिए है और हमने जो ट्रेड लिया है वो भी अपवर्ड डायरेक्शन के लिए लिया है, और जो ग्राफ है, जो कैंडल है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में जा रही है। तो ये जो ट्रेड है हम लॉस कर गए हैं। तो यार अब मैं क्या करूं, मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा, मैं बहुत बड़े लॉस में हूं। तो यार अगर मैं एक ट्रेड अब लेता हूं नाइन्टी सिक्स डॉलर्स की, तो मेरा सारा लॉस अभी तक का Recover हो जाएगा, सारा लॉस Recover हो जाएगा अगर मैं सिर्फ एक ट्रेड नाइन्टी सिक्स डॉलर की लेता हूं। ठीक है, कोई बात नहीं, जो होगा देखी जाएगी। अब मैं एक ट्रेड नाइन्टी सिक्स डॉलर्स की लेने वाला हूं। ठीक है यार, मार्केट चेक कर लेना चाहिए इससे पहले, लेकिन कोई बात नहीं, जो होगा देखी जाएगी। अब मैं लेने वाला हूँ डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक मिनट की ट्रेड, और इस बार जो हमारा इन्वेस्टमेंट है वो है 96 डॉलर्स का, और डायरेक्शन हमारा है डाउनवर्ड डायरेक्शन, और एक मिनट की हमने जो ट्रेड है वो प्लेस कर दी है। यार गाइस क्या करें, कुछ नहीं समझ आ रहा। हमारा जो डायरेक्शन है ट्रेड की उसके अगेंस्ट ही जा रही है चीज़ें। मैंने डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए ट्रेड लिया है, लेकिन ट्रेड जा रही है अपवर्ड डायरेक्शन में। पता नहीं यार हो क्या रहा है यार मेरे साथ, पता नहीं यार ये olymp trade वाले मुझे क्यों हराने में लगे हुए जानबूझ के। इज इट ट्रू? और मतलब लाइक है क्या, मतलब जिस डायरेक्शन में मैं ट्रेड ले रहा हूं उसके अपोजिट ही ट्रेड जा रही है। ठीक है गाइज, अब आप देखेंगे तो मेरा लाइव अकाउंट का जो बैलेंस है वो हो चुका है 0.00। और जब स्टार्ट की थी मैंने Video बनानी तब मेरा यहाँ पे बैलेंस था टू हंड्रेड डॉलर्स, मतलब पंद्रह हज़ार रुपये। एंड ट्रस्ट मी, ये जो पंद्रह हज़ार रुपये मैंने इस Video पे गंवाए हैं ना, खोए हैं जानबूझ के, ये सिर्फ इसीलिए खोए हैं ताकि आप लोगों को ये समझ आए कि ट्रेडिंग में जो प्रोबेबिलिटी एंड पॉसिबिलिटीज रहती हैं वो 50-50% रहती हैं। 50% हमारे चांसेस जीतने के होते हैं, 50% हारने के होते हैं। ये जो मैंने आपको अभी पूरा एक कार्यक्रम दिखाया ना स्टार्टिंग में, Video के शुरू से लेके अब तक, वो एक नॉर्मल यूजर की तरह था। मतलब एक अगर नॉर्मल यूजर होता है ना जिसके पास थोड़े से पैसे होते हैं, तो वो इस तरीके से रिएक्ट करता है। मतलब सपोज करो मेरे पास पंद्रह हजार रुपए हैं Olymp trade में इन्वेस्ट करने के लिए, तो मैंने इन्वेस्ट कर दिए, उसके बाद मतलब टू हंड्रेड डॉलर्स मैंने इन्वेस्ट कर दिए। एक नॉर्मल यूजर वो थोड़ी थोड़ी ट्रेड लेगा, फिर बड़ी बड़ी ट्रेड लेना स्टार्ट हो जाएगा, लॉस Recover करने के चक्कर में पूरी ही ट्रेडिंग का दी एंड कर देगा। थंबनेल को जस्टिफाई करना भी जरूरी है। पूरा का पूरा जो ट्रेडिंग का करियर है अपना वो दी एंड कर देगा। लास्ट में गाली किसको देके जाएगा? Olymp trade बेकार प्लेटफॉर्म है। भाई ये जो प्लेटफॉर्म वाले हैं ना, ये भी आप लोगों से पैसे कमाने के लिए ही बैठे हैं। क्यों इनको ऐसा मौका देना कि आप लोगों से ये पैसा कमा के जाए? Just imagine, just think about it. आपको यहां से पैसे कमाने के लिए एक्यूरेसी नहीं चाहिए, एक प्लान चाहिए। You have to follow a proper plan, not accuracy. मतलब सिंपल सी भाषा में यह है कि अगर आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हो या ट्रेडिंग करना चाहते हो या पैसा कमाना चाहते हो, एक पैसिव इनकम जनरेट करना चाहते हो यहां से, तो एक चीज दिमाग में रखो, लालच बुरी बला है। अगर लालच लेके चलोगे यहाँ पे तो आप इन दी एंड घर पे Zero लेके जाओगे, जिसका एग्जाम्पल मैंने लाइव अभी आपको दिया है अपने पंद्रह हजार रुपए खराब करके, जिसको मुझे कोई रिटर्न नहीं मिलने वाला है, लेकिन गए तो गए। लेकिन आप लोगों को समझाना जरूरी है। हर एक नॉर्मल यूजर यही करता है, चाहे वो दो सौ डॉलर का अकाउंट हो, चाहे सौ डॉलर का अकाउंट हो, दस का हो, पचास का हो, तीस का हो, डजंट मैटर। हर एक इंसान शुरुआत धीरे करता है, आने वाले टाइम में लालच आ जाता है, एक दो ट्रेड जीतने के बाद वो सोचता है और प्रॉफिट लूं, प्रॉफिट लेने के चक्कर में उसका लॉस हो जाता है, लॉस Recover करने के चक्कर में वो अपना पूरा अकाउंट ब्लो कर देता है, Zero कर देता है। ट्रस्ट मी, ऐसे काम नहीं चलेगा। बहुत सारे मैसेजेस मेरे पास आते हैं, सर Account Zero कर दिया मैंने, ये कर दिया। भाई आप हमेशा स्लोली चलो, हर एक दिन रिटर्न के हिसाब से जाओ, आपको रिटर्न लेना है इस प्लेटफॉर्म से, ना कि पैसे अरबों करोड़ों में कमाने हैं। हाँ, ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं ये आपको वादा करते हैं, बहुत सारे एडवर्टीजमेंट दिखाते हैं कि आप करोड़ों रुपए कमा सकते हो, वो सब तो गलत है भाई, लेकिन यहाँ से आप सिर्फ रिटर्न ले सकते हो। आप सपोज करो आप अपना जो पैसा है वो किसी बैंक में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपको कितना परसेंट रिटर्न मिलता है? बहुत कम रिटर्न आपको वहां से मिलता है। लेकिन ये जो प्लेटफॉर्म है, ऐसे प्लेटफॉर्म से आप अच्छा खासा रिटर्न ले सकते हो। लेकिन अगर आप सोचोगे करोड़पति बनने की, तो यहां से आप सिर्फ Zero लेके जाओगे, जिसका एग्जाम्पल अभी आप देख पा रहे हैं, लाइव अकाउंट 0.00। ट्रस्ट मी, ऐसे काम नहीं चलने वाला है। हर एक इंसान जो मेरे साथ जुड़ा हुआ है या नहीं जुड़ा हुआ, Video फर्स्ट टाइम देख रहा है, लास्ट टाइम देख रहा है, मुझे नहीं पता, लेकिन सिर्फ इतना जरूर बताना चाहूंगा कि यार जो ट्रेडिंग है ना वो डेंजरस बिजनेस है यार। मतलब इतना आसान भी नहीं है और इतना मुश्किल भी नहीं है। मुश्किल इसलिए नहीं है, अगर आप समझ जाओ ना इस बिजनेस को कि किस तरीके से हम यहाँ पे टिके रह सकते हैं, तो ये आपके लिए बेस्ट ऑफ बेस्ट बिजनेस होगा, मतलब सबसे बेस्ट बिजनेस होगा। लेकिन अगर आप इसे नहीं समझते हो तो इन दी एंड क्या होगा, आप मुझे गाली देके जाओगे, आप Olymp trade वालों को गाली देके जाओगे, आप बोलोगे भाई ऐसे ही है, बकवास है, ये सब ऐसा ही होता है। यार गलती आपकी भी है। ये जो प्लेटफॉर्म वाले हैं ये एडवर्टीजमेंट दिखाते हैं कि करोड़ों अरबों कमाओ, उनकी गलती है, एडवर्टीजमेंट गलत दिखाते हैं, लेकिन आपकी भी गलती है, आप उन एडवर्टीजमेंट में फंस जाते हो। यार देखो, प्लेटफॉर्म आपके सामने है, पैसे कमाने का तरीका आपके सामने है, लेकिन आपका हाथ पकड़ के कोई नहीं बताएगा कि आप क्या करो। सिर्फ आपको एक राह दिखाई जा सकती है दोस्त, आपको सिर्फ बताया जा सकता है, करना ना करना सारा सब कुछ आपके हाथ पे डिपेंड करता है, सब कुछ आपके दिमाग पे डिपेंड करता है। ट्रस्ट मी, सिर्फ एक चीज करो, प्रॉपर प्लान फॉलो करो, कभी भी अकाउंट को ब्लो मत होने दो। प्रोबेबिलिटी ये चीज याद रखो, जब मैं यहाँ पे ट्रेड ले रहा था नब्बे डॉलर की, मेरे दिमाग में एक चीज आनी चाहिए थी, यानी कि एक नॉर्मल यूजर के दिमाग में एक चीज आनी चाहिए थी, वो ये कि अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो, आप ट्रेड ले रहे हो, आपके अकाउंट में नब्बे डॉलर है, आप बहुत सारा लॉस कर चुके हो, तो क्या गारंटी है कि वो नब्बे डॉलर की ट्रेड भी आप विन करोगे? इसकी कोई गारंटी है तो आप मुझे बताओ। कोई भी गारंटी नहीं है। आप वो ट्रेड भी लॉस कर सकते हो, प्रोबेबिलिटी फिफ्टी फिफ्टी है, मतलब आप या तो जीतोगे या हारोगे। लेकिन क्या आपने हारने की प्रोबेबिलिटी लगाई? क्या आपने सोचा कि हारूंगा तो मैं क्या करूंगा? लेकिन आपके दिमाग में यह जरूर आया था कि अगर मैं विन कर जाऊंगा तो मेरा सारा लॉस Recover हो जाएगा। लेकिन मेरे दिमाग में यह चीज नहीं आई, या किसी के दिमाग में ये चीज नहीं आती जब ट्रेड लेते हो कि जब मैं हार जाऊंगा तो मेरा पूरा Account Zero हो जाएगा, मेरी ट्रेडिंग तो खत्म हो जाएगी ना भाई, इसके बाद मैं ट्रेडिंग कैसे करूंगा? जस्ट इमेजिन, उसके बाद मैं ट्रेडिंग करूंगा कैसे, मेरा तो सब कुछ खत्म हो गया। ठीक है यार, दिमाग लगाओ दोस्त। गाइज उम्मीद करता हूं Video पसंद आई होगी, और टू हंड्रेड डॉलर्स की जो कुर्बानी है वो देने के बाद मुझे लगता है आप लोगों के इतना तो समझ आ गया होगा कि यहाँ पे अपने अकाउंट को ब्लो नहीं करना है किसी भी कंडीशन में। ओके, पसंद आती है लाइक कमेंट एंड शेयर करके अपना प्यार जरूर दे सकते हैं। Thank you so much for watching this video till the end.